असामलेकूम, वेलकूम तो मैं चैनल, उम्मित करते हाँ सो खेरियत से होंगे, आज का ये जो पूर लुद्फ सा मकाम आप देख रहे हैं, शार्दा नाम इस जगा का, और दो दुरियाओं के संगम पर इस वक्त हम खेह रहे हुए हैं, एक परफ से यहां पर आ रहा है दरिया है शुर्गन, भहुत थियारा दरिया थंडा थंडा और फंडी हवा भी इसके सासाथ आती हैं, और दूसरी साइड से हमारा जो दरियाओं नीलम है, वह नहीं रहा है और ऊपर ये पहाड हैं और प्यारे प्यारे जंग्लात हैं, थंडी हवाइं चाल रहे हैं, और बहुत प यहां बहुत जूञा सब्सक्ते हैं, उस बहुत ज़ों, को अच्छी नहें? यहां और सहुलियात हैं, रहने के लिए रूंच भी वह बहुत बुहाँ ने रहने के लिए रूंची. अब क contribute कर सकते हैं मैंन का नंबर भी मेंन龍 मेंशन लिए आप बहुत आड़कर सकते हैं बहुत प्यारा और नीला थंडा ठार पानी है यानि आप समझें के चुवर का मज़ा दोबाला हो जाता है किस देगा पराद यानि झंता पानी जाता और प्रैथ, प्रिया डर्या बेख दार उन से चंडा आपकांना तर है यानि तरृच दिनिया, किसे रेखता है। आपक पैश्यों कि मर्या सुके नर भी में सब मत तक अगाई है तक सब में कि कपते तेरेख कोना प्रेख में है है हुआ है यह दो दिव्याओं का शौर अब पवाज हारी होगी, शौर और दिरख्तों की पुर्टिजा माहौल इंसान को सहर में मुझदा कर देता है, और इंसान जंग रह जाता है कि हम इसनी शौर वली जिंजी में चूर रहते हैं, यहां पुर्टिजा और पुर्टिजा माहौल में जो पुर्टिजा में चूर्टिजा में जो इंसान की जहन को फर अब बख्ष बना दें, आपको एक मतबा जरूर विजिट करना दें। करना दें ताटिजा में चौर्टिजा दें। झाल झाल बाहर रेस्टोरेंट के बाहर प्यारी सी खुली सी जगा है यहां पर अपनी गाड़ियों को भी पार्क कर सकते हैं और आगे दरिया से भी लुट फंदोज हो सकते हैं जिस तरह यहां को बाहर का माहौल बहुत खुबसूरत है इसी तरह इस गैस्ट हाउस के अंदर भी बड़ बाहर है यहां यहां पर कोई मसला नहीं है यहां पर 24 आवर्स होती है अच्छा यह बेड्स लगे वह हैं बड़ इच्छे बेड्स और वेल फरनिष्ट है यह बेड्स है त्री तू फाइफ बेड्स के रूम्स भी आपस इसी ली अवेलेब हो जाएंगे सफाई के बहुत अच्छा इन पजाम है यहां पर इस तरह के पुर्जम पॉइंट पर जो है त्री नहीं के लिए तौिलेट पर तॉलेट वेहां पर बहुत अच्छा है अब देखिये त्री और अजिगे जाएंगे कोई किसी किसम का प्राब्लम नहीं होगा गरम बाली भी यहां 24 आउर्स इस वाच्ट रूम में आपको मिलेगा यह और पहारिया और सबसा इसबसा बहुत उस्षरत वीयो है अगर आपको इस वीडियो के साथ साथ वीयो भी बहुत अच्छा लगा अगर आपको वीडियो पसं